हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस video में हम बात करने वाले हैं KPIT Technology Limited के बारे में। आज इसके शेयर पे बढ़िया प्राइस एक्शन देखने को मिला और आज हमें 5.15% की इंट्राडे में ग्रोथ देखने को मिली। जहां आज निफ्टी और सेंसेक्स दोनों जगह गिरावट थी, वहीं आज इस स्टॉक ने अच्छा प्राइस एक्शन दिखाया। तो चलिए आगे डिटेल्स में जानेंगे इस स्टॉक के बारे में और इसके पीछे तेज़ी क्यों हो रही है और क्या आगे भी तेज़ी बनी रहेगी, सारा चीज़ें आगे डिस्कस करने वाले दोस्तों। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और video को एक लाइक भी कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसे video लाते रहूँगा। दोस्तों लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आज 3 नवंबर 2021 को KPIT Technology का शेयर प्राइस तीन सौ इकतीस रुपये पे ओपन हुआ था, तीन सौ छब्बीस रुपये पाँच पैसे का लो बनाया था और उसके बाद एक बड़ी तेज़ी भी देखने को मिली और तीन सौ अड़तालीस रुपये और पाँच पैसे का हमें हाई भी देखने को मिला था। फाइनली तीन सौ चवालीस रुपये पे क्लोजिंग हुई थी और 5.15% की इंट्राडे में ग्रोथ देखने को मिली थी। तो दोस्तों बेसिकली ये कंपनी जो है, जो कार में जो टेक्नोलॉजी यूज्ड होते हैं एआई बेस्ड, मतलब ये कंपनी एआई बेस्ड जो काम होता है उस पे काम करती है। तो फ्यूचर में आपको एक अच्छा रिटर्न इस स्टॉक पे देखने को मिल सकता है। मल्टी बैगर स्टॉक है, फ्यूचर के लिए अच्छा है, लॉन्ग टाइम के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको इसमें बढ़िया रिटर्न मिल सकता है। BMW जैसी कंपनी जो है इसके क्लाइंट है। देखिए कितनी बड़ी चीज़ है यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। चलिए आगे और भी डिटेल्स में जानेंगे दोस्तों। आज देख सकते हैं यहाँ पे चौवन परसेंट डिलीवरी उठाया गया, उससे पहले बावन, तिरपन, फिफ्टी नाइन, मतलब डिलीवरी का परसेंटेज यहाँ पे हमेशा से बढ़िया अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। और अगर मैं रिटर्न की बात करूँ तो एक साल में इस स्टॉक ने दो सौ छियासठ परसेंट का बढ़िया रिटर्न दिया है। दो साल में दो सौ छिहत्तर परसेंट, पिछले सिक्स मंथ में सेवेंटी परसेंट का बढ़िया रिटर्न देखने को मिला है। लेकिन पिछले तीन महीने से थोड़ा सा साइड बेस चल रहा है और कोई ख़ास रिटर्न नहीं देखने को मिला है, सिर्फ तेरह परसेंट का थ्री मंथ में, फिर भी अच्छा ही है, बढ़िया यहाँ पे रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। ये एक स्मॉल कैप कंपनी है, नौ हज़ार चार सौ चौवालीस करोड़ की मार्केट कैप है और डेट है कंपनी के पास 210 करोड़ का, कैश है कंपनी के पास 701 करोड़, मतलब कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री है। तो यहाँ पे कंपनी बढ़िया है, डेट फ्री है, बढ़िया चीज़ें और अगर मैं क्वार्टरली सेल्स को देखूं तो नाइन क्वार्टर्स के डेटा अवेलेबल है हमें, हमारे पास। और यहाँ पे पाँच सौ इक्यानवे करोड़ का यहाँ पे जो है सेल्स हुआ है लास्ट क्वार्टर में सितंबर 2021 में। और इसके रिज़ल्ट की घोषणा 2 नवंबर को ही हुई है। तो यहाँ पे हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी बढ़िया उछाल देखने को मिल रहा है दोस्तों। अब मैं इसकी नेट प्रॉफिट की बात करूं तो पैंसठ करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है। वहीं पिछले साल सिर्फ 27 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था। तो यहाँ पे जो है डबल से भी ज़्यादा हमें जो है अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया, ये जो रिज़ल्ट है तीन मतलब दो नवंबर को आई है, आई थिंक ये क्लोजिंग होने के बाद आई थी, तो इसका असर आज आपने देखा तीन नवंबर को बढ़िया रिज़ल्ट आया है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है उसका मोमेंट जो होता है वो तो देखने को मिलेगा ही। प्रमोटर्स का होल्डिंग 40 परसेंट है और सबसे अच्छी बात, प्रमोटर्स के जो होल्डिंग गिरवी रखे हुए थे उसको लगातार कंपनी कम करी है। मैं यहाँ पे और भी डिटेल्स में दिखा देता हूँ। देखिए, क्वार्टर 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 में मतलब एक समय के साथ ये लगातार अपने प्रमोटर्स का होल्डिंग जो भी गिरवी रखा हुआ है उसको लगातार कम कर रही है। आज इसमें हायर डिलीवरी क्वांटिटी हमें देखने को मिला, दो गुना ज़्यादा जो है डिलीवरी क्वांटिटी उठाया गया है आज, और ज़्यादा क्वांटिटी में आज ट्रेड भी हमें देखने को मिला है, 2.1 गुना ज़्यादा आज ट्रेड हुआ है इस स्टॉक पे। दोस्तों ये स्टॉक अपने बावन वीक का जो हाई है तीन सौ पचासी रुपये, उससे सिर्फ 10 परसेंट पीछे है और मुझे लगता है इसमें बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। और अगर ये लेवल तोड़ता है 390 के ऊपर क्लोजिंग देती है तो आपको इसमें और भी बड़े लेवल देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे कंपनी का एक साल की हाई की बात करूँ या पाँच साल की या ऑल टाइम की हाई, तो तीन सौ पचासी रुपये का लेवल जो है इसका ऑल टाइम हाई है। और अगर मैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए देखता हूँ हमारा जो चेक लिस्ट है, तो इसका जो करंट वैल्यू है इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है दोस्तों। एफडी का डेटा अवेलेबल नहीं है, एफडी से अच्छा जो है रिटर्न कैसे दे रही है वो डेटा अवेलेबल नहीं है, डिविडेंड का डेटा नहीं है, एंट्री पॉइंट सही है, अभी भी आप इस पे एंट्री ले सकते हैं और फ्रेश एंट्री यहाँ पे लिया जा सकते हैं। और इसमें एक रेड फ्लैग है, ये स्टॉक एएसएम लिस्ट में है और कौन से स्टेज पे वो जानना ज़रूरी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों एएसएम लिस्ट बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा कि एएसएम लिस्ट क्या होता है। जब किसी स्टॉक पे सट्टेबाजी होती है, उसमें उसके प्राइस को मैनिपुलेट किया जाता है, तो यहाँ पे सेबी द्वारा एडिशनल नज़र रखा जाता है तो उसे एससीएम लिस्ट में डाल दिया जाता है। इसमें चार स्टेजेस होते हैं, सबका अलग अलग रेस्ट्रिक्शन होता है। तो अगर लेवल चार में होता है तो इस स्टॉक में जो है बहुत बहुत समय बाद निकलता है। स्टेज चार से तीन तीन से दो दो से एक, फिर एक से फाइनली बाहर होता है, तो उसमें समय लग जाता है। तो अभी हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये कौन से स्टेज पे है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लाइन नंबर 113 पे है KPIT Technology स्टेज वन पे है, तो दिक्कत नहीं है दोस्तों। ये रिटेल इन्वेस्टर की सुरक्षा के लिए इसे लिस्ट में रखा जाता है, लिस्ट से जल्दी निकल जाएगी। अगर ये स्टॉक स्टेज फोर पे होती तो एक बड़ी बात होती, वहाँ पे बड़ा दिक्कत वाली बात थी। जैसे कि अभी हैप्पीएस्ट माइंड है तो उसमें मूवमेंट हो ही नहीं पा रहा है। तो यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दी है। अगर video आपको अच्छा लगा तो video लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ आपसे फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you.